क्लास 12 के लिए एकाउंटिंसी में हमारा एडमीशन से रिलेटेड एक कुईस्टन है जिसमें ये भी से एक फर्म है जिसमें 321 के अनपात में जो है लावाला बाढ़ते हैं और दी कोनर ने एक बटे 8 के लिए 20,000 रुपए पूंजी के रूप में लाता तथा साधेदार बना दुगने के आधार पर किया जाता है गतीन वर्सों का लाव है 12,000, 18,000 और 15,000 सबसे पहले ख्याती निकालने का फार्मूला होता है जो ऑसप लाव का उसमें तीनों वर्सों के प्रॉपिट को पहले प्लस कर लिया जाता है प्लस करने के बार जितने भी वर्स का जाता है जैसे यहां पर थ्री दिया हुआ थ्री वर्सों के उसर तो थी से मल्टिप्लाई कर देंगे इसमें दुगने लिखा होगा यहां पर दुगने के आधार पर इसलिए दो से मल्टिप्लाई कर दिया जाएगा तो यहां 30,000 यह फर्मू की गुड़िल है अब इसमें शेयर आप दी कितने पार्ट के लिए आया वन अपान एट के लिए आया इसलिए हम 30,000 का वन अपान एट जो है करेंगे तो 3,750 आएगा यह गुड़िल मिस्टर दी को देनी पड़ेगी capital के अतरिक तो हमारी general intree जब होगी cash account डेबिट to this capital account 20,000 के लिए उसके बाद हम this capital account डेबिट to this capital account, this capital account, this capital account, this capital account, यह हमारे old partners है इनको sacrificing ratio में यह distribute किया जाएगा, sacrificing ratio क्या होता है old ratio minus new ratio New Ratio कैसे निकालेंगे, 1 upon 8 minus 1 करेंगे, तो 7 upon 8 remaining part आएगा, उसको multiply करेंगे, 3 upon 6, 2 upon 6, और 1 upon 6, आपका New Ratio निकालाएगा, Goodwill को हमेशा sacrificing ratio में distributed, if Goodwill not retain in the book, इसका मतलब यह है कि अगर ख्याती को पुस्तोकों में नहीं रखना है, तो old partners को हम debit कर देते हैं, A is capital account debit, B is capital account debit, C is capital account debit to Goodwill, यह total हमारी Goodwill होगी जो फ़र्म की होगी, 1,80,000 इसको हम old ratio में distribute करेंगे, यह generally balance sheet में दी रहती है, A is capital account debit, B is capital account debit और C is capital account debit, D is capital account debit, यह Goodwill है, आपकी जो share आप D है, इसको हम sacrificing में distribute करेंगे, तो D is capital account debit, to A is capital account, to B is capital account, to C is capital account, being Goodwill, withdrawal, or retain of transfer to partners capital account, in sacrificing ratio, being D share of Goodwill, transfer or partners to sacrificing ratio, if any problem, you can ask me on phone, okay, good luck.